नमस्कार। एक ऐसे संत जो आध्यात्मिक रूप से तो दक्ष हैं ही, साथ ही साथ आयुर्वेद, ज्योतिष और मंत्र विज्ञान के भी महान ज्ञाता हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मंत्र महर्षि Yog Bhooshan जी महाराज की, जिनके Social Media पर आप सभी जुड़े हुए हैं और उनसे आपने बहुत सारे सवाल पूछे हैं। आपके कठिन सवालों के सरल समाधान देने के लिए आज गुरुदेव ने समय निकाला है और आज वो बताएंगे आपकी कठिन समस्याओं के सरल समाधान। तो गुरुदेव की शरण में चलते हैं। महाराज श्री श्री चरणों में बारंबार प्रणाम।
ओम राम।
तो महाराज श्री, आपकी इतनी, अ, जीवनचर्या, इतनी तपश्चर्या और सब कुछ व्यस्त चर्या है आपकी, उसमें आपने समय निकाला, तो, अ, दर्शकों और मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन आपके समय का सदुपयोग हम करना चाहेंगे और हम चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रश्न हैं हमारे जो साथियों ने पूछा है आपसे हम पूछें। तो पहला सवाल जो हमारे साथ आया है वो आया है वो दिल्ली से पूजा जैन पूछती हैं कि आर्थिक तंगी है उनके यहाँ और उन्होंने बहुत सारे उपाय किए हैं। अ, वो उपाय, अ, उनके घर के लोगों ने कहा है और बाकी जो आसपास के लोग ये लिखती हैं। तो कह रही है महाराज श्री, कोई ऐसा उपाय बताइए कि जो मेरे घर की आर्थिक तंगी है वो दूर हो जाए और घर में बरकत आए।
देखिएगा, आर्थिक समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए मैंने बहुत सारे जो मंत्र हमारे आचार्य ने दिए हुए हैं वो हमने जन जन तक पहुंचाने का प्रयास किया है। अलग-अलग तरह के प्रयास हैं और अलग तरह के प्रयोग हैं। आर्थिक समस्या क्यों पैदा हो रही है, हमें पहले उसके मूल कारण को खोजना चाहिए। अगर हम ज्योतिष की अपेक्षा बात करें तो ज्योतिष में आर्थिक समस्या क्यों पैदा होती है उसके लिए बहुत सारे कारण बताए हैं। पहला है व्यापार में नुकसान। तो मैंने कई बार आपको बताया है कि यदि कोई व्यक्ति अपनी जन्म कुंडली के अनुकूल व्यापार नहीं करता है तो वह व्यापार उसको फलीभूत नहीं होगा। ये बहुत समझने योग्य बात है। आपकी जन्म कुंडली एक तरीके से जब आपका जन्म हुआ था उस समय आकाश मंडल में ग्रहों की, राशियों की क्या स्थिति थी उसका एक तरीके से स्क्रीनशॉट है और वो निर्धारित करता है कि आपको व्यापार करना चाहिए या आपको जॉब करना चाहिए। फिर आपको व्यापार करना है तो कौन सा व्यापार आपके लिए लाभकारी रहेगा। कई बार लोग क्या करते हैं, अपने पैतृक व्यवसाय को अपना लेते हैं और उसी को आगे चलाने का प्रयास करते हैं। कहते हैं पिताजी जब तक थे तब तक व्यापार ठीक चला, अब जब से पिताजी का स्वर्गवास हो गया है तब से व्यापार नहीं चल रहा है। तो इसके पीछे मूल कारण यह है कि जब तक पिताजी थे तो व्यापार का इष्ट ग्रह पिताजी की जन्म कुंडली में स्ट्रांग था तो व्यापार ठीक चला, लेकिन वह इष्ट ग्रह व्यापार का आपकी जन्म कुंडली में स्ट्रांग नहीं है तो व्यापार आपके हाथों में आने के पश्चात नहीं चलेगा। तो बेहतर उपाय यही है कि पहले हमें मूल कारण खोजना चाहिए कि आर्थिक तंगी क्यों है, व्यापार क्यों नहीं चल रहा है, पैसा क्यों नहीं आ रहा है, उसके पीछे जन्म कुंडली के क्या कारण हैं, कौन से नकारात्मक ग्रह हैं, कौन से ग्रहों की नकारात्मक ऊर्जा है जिसकी वजह से हम आर्थिक तंगी से परेशान हैं। सामान्य रूप से श्री पार्श्वनाथ स्तोत्र में एक चौपाई आती है, दरिद्रीन को द्रव्य के दान दीने, अपुत्रीन को तू भले पुत्र कीने, महासंकटों से निकारे विधाता, सबे संपदा सर्व को देहि दाता, नमो देव देवम सदा पार्श्वनाथम। इसका प्रतिदिन यदि आप तेईस बार पाठ करते हैं तो आर्थिक समस्याओं से सहज रूप से आपको मुक्ति मिलना प्रारंभ हो जाती है।
जी बिल्कुल, पूजा जैन आशा करते हैं कि आपको जो आपकी समस्या है उसका सरल समाधान मिला होगा। लेकिन महाराज श्री जो आपने जवाब दिया उससे एक प्रश्न मेरे अंदर भी आ रहा है कि उसका समाधान आपसे जाने। जैसे आपने कहा कि मूल कारणों को जानना होगा, तो कुछ उपाय आप बताएं कि कैसे वो पता करें कि उनके मूल कारण क्या है आर्थिक तंगी के।
देखिए, जन्म कुंडली का विश्लेषण, जन्म कुंडली की विवेचना, जन्म कुंडली में बारह भाव होते हैं, अलग अलग भाव अलग अलग तरह की चीजों को दर्शाता है।
जी। जी।
तो जन्म कुंडली में खास करके जैसे पंचम भाव है, सप्तम भाव है, एकादश भाव है, तो ये बताते हैं कि आपका कैसा व्यापार रहेगा।
जी।
नौवां भाव है तो बताता है कि आपका भाग्य कैसा रहेगा, दसवां भाव है आपका कर्म फल कैसा रहेगा।
हम्म, हम्म।
तो ये सारे के सारे भाव निर्धारण करते हैं कि आपको क्या करना चाहिए।
जी।
अगर आप उसके अनुकूल कार्य करते हैं तो जन्म कुंडली आपको सपोर्ट करती है, अगर आप उसके प्रतिकूल कार्य करते हैं तो आपको उतना फल नहीं प्राप्त होता है या आपको उतना बेनिफिट नहीं होता है।
हम्म। जी।
तो आर्थिक समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए बेहतर यही है कि आपको अपनी जन्म कुंडली की पूरी विवेचना करवानी चाहिए कि मेरे लिए कौन सा व्यापार हितकर है और कौन सा व्यापार मैं कर रहा हूं। दूसरी बात क्या है कि आप जो व्यापार कर रहे हैं या आप कोई जॉब कर रहे हैं, उस जॉब का या व्यापार का इष्ट ग्रह आपकी जन्म कुंडली में कैसा बैठा हुआ है, कौन सी स्थिति में बैठा हुआ है, वो अस्त तो नहीं है, वो वक्री तो नहीं है, उसकी पावर कितनी है, कौन से घर में बैठा हुआ है वो, कौन से हाउस में बैठा हुआ है वो, वो जानना बहुत जरूरी है। अगर वो नेगेटिव होगा तो आप कितना भी प्रयास करेंगे, कितनी भी मेहनत करेंगे, आपको लाभ नहीं मिलेगा। तो उसके लिए जन्म कुंडली की विवेचना बहुत आवश्यक है।
जी। अगले वीडियो में हम आपके द्वारा जो प्रश्न भेजे गए हैं उसे शामिल करेंगे। जाते जाते महाराज श्री आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमें इतना मार्गदर्शन दिया, और आप सभी दर्शकों का धन्यवाद कि आप हमसे जुड़े।
ओम महाराज।
और आपसे आग्रह है कि हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आप कोई और सवाल पूछना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि आपके सवाल को हम शामिल करें और पूज्य गुरुदेव उसका समाधान करें, तो कमेंट बॉक्स में आप सवाल पूछिए। बस एक सवाल, जवाब गुरुदेव देंगे।